हे गाईज दिस इज मैं शुराजित मिस्तिरी हमारी मेकानिकल यूटूब चैनल पर आप सभी को श्वागत है दोस्तो आज मैंने शूपार स्प्लेंडर मोटो साइकिल का फॉंड का जो चेंस पॉकेट है चोटा बाला ओ चॉंस पॉकेट खराब हो गिया इसी की बज़ा से ब खोलने का बाद इसको हम पहला चेक करेंगे क्योंकि यह चोटा बाला चेंस पॉकेट जब भी घीश जाते है तब ऐसे आवाज करते हैं पहले तो हमें चोटा बाला चेंस पॉकेट को देखना है इसलिए हमें पहला चोटा बाला चेंस पॉकेट की धाक्कों को हमने खोल लि किया तो दोस्तो इसी की बज़ा से जब भी आप एक नंबर 11 में चर ने जाओगे तो ओव खर्खर करके आवाज करते हैं और और स्लीव हो जाते हैं तो दोस्तो और इसको कैसे बदलते हैं हम स्टेप बईसhtे बदल को दखाएंगे तो इसको बदलने के लिए हमें क्या क्या करना पड़ते हैं और कौनशी बोल्ट को खोलना पड़ते हैं एह हीरो कमपानी का सुपार स्प्लेंडर है यह बहुती अच्छी बाइक है दोस्तों इसका ए चेंस पोकेट बिल्कुल घिश के खराप हो गया तो एक खराप होते हैं पीछे वाला खराप जाते हैं इसलिए फॉंड बाली चेंस पोकेट जल्दी घिशते हैं तो हमने एक नमबर 11 में डाल दिया डालके यह दस नमबर कि जो गूटी है और टी है दोस्तों दस नमबर की गूटी टी को ले लिया हम एक नमबर 11 पे रखे देख दिली हम खोल रहे हैं इसको तो गावा रहते हैं और एक लॉक्ति लॉक्ति को हम न्युक्ष की मदद से अराम से घुमा घुमा में इसको खोल लेंगे इस्षे खाज-॥ेकि नमबर लिए छेंस पोकेट यह सिर्सक निकाल लिया हम हम इसको बदलेंगे शेम ऐसे हम एक नया लेंगे तो फिर हम इसको बदलेंगे तो दोस्तों इसका दाता कितना है हम गीन लेते हैं एक तो दो से 5 शा मिलेंगे पर rendering trader को मिलाना है और अब इंज因 का शांद लगावा रहता है उसको भी मिलाना है शब को मिला के हम नाया एक ले लेंगे लेके फिर हम लगाएंगे तो दोस्तों आप ध्यान से देखिए वीडियो की स्कीप मत कीजिए वीडियो को स्कीप कर दोगे तापको समझ में नहीं आएगा तो हम पाईयों को थोड़ा खोल लेंगे क्योंकि जब भी हम नाया चेंस को हम लगाएंगे तब थोरा टाइट हो जाएगा तो इसलिए हमें पिछे बाला पाईयों का जो एकषल है मेन एकषल को हम थोरा डिला कर लेंगे डिला करने का बाद चेंस Poみinal W यह हाव एक्σेल का बॉलड को हम ढिला कार लिया आब हम एत चेन कोबार को खूलेंगे तो दोस्तों चेन कोबार को खूलने के लिए फिर से हम टी ले लिया और दृस्ट नंबूर की गूटी ले लिया लेट की शाइड में घुमाओगे तब भी आपका चेन कवर की बोल्ट खूल जाते है तो दोस्तो इसमें चार बोल्ट लगावा रहते है चार बोल्ट को हम एक एक करके खुलेंगे और दोस्तो इस शूपर स्पिलेंडर का जो चेन कवर है । यह Fiber की आते है और यह lock लगावा रहते है पीछे एक lock रहते है और कूल लगावा 4 lock रहते है future lock रहते है तो एक-एक करके सारे करके मुं आफ सकाफार फ District różnych टेवं पालने का बाद भाद हम थीर्च होड़ा तएट करेंगे करेंगे ताइट करेंगे ताइट करके फिर ओयल देके फिर से हम पिटिंग करेंगे वस्त देखने वाले हैं तो लिए हमारी वीडियो की दाता बिल्कव शेई है यह अभी भी एक शाल तक चलेगा तो आपकी बाइक का कभी भी ऐसे हलोत हो जाए तो चाराई में चारने का बहुते सिलीब देते है तो अब दोस्तों आपको ज्यादा पैशा खर्च करने का कोई जुरूत नहीं है फांड बाली चेंस पॉकेट को आपको बदल देना है ओ आपको 70-80 रूपिया में आ जाते है हीरो कमपानी का जेनुइन पार्स आपको 70-80 रूपिया में आ जाते है और आप घर में नहीं लागा पाओगे तो दोस्तों किसी भी मेकानिक पर जाओगे ओ पचास रूपिया ले लेगा लेकिन आपका फिर से चेंस पॉक्ट शै यह हो जाएगा और आपको चेंस बीना अपको स्लिप मार के भी एक साथ तक आराम से चल जाएगा तो इसमें आपको जाते से जादा देरशो रूपिया खर्च आएगा और एक शाल तक आप आराम से चला सकते हो तो दोस्तों ए देख लीजे hero company का genuine parts है यह chance pocket हमने तेरा दाता वाली chance pocket हमने ले लिया यह हमें आपको मिल जाएगा 70-80 रूपिया में इसमें 90 रूपिया की पींट लगावा है इस 70-80 रूपिया में आपको मिल जाएगा तो दोस्तों इसको हम लगाएंगे पन्नी को पहला हम पैकेट को फार देंगे फारने का बाद इस चेन स्पोकेट को हम निकल लेंगे निकलने का बात हम इसको बिल्कुल अराम से लगा देंगे लगा के लगपती को लगाएंगे बोल्ट लगा के फिर हम चेन को फिटिंग करके चाला के आपको दखाएंगे तो दोस्तो जो आभी तक हमारी चैनल पर नया है चैनल को लाइक सच्काइब नहीं किया तो दोस्तो हमारी चैनल को लाइक सच्काइब और प्याराशा कमेंट जरूर कीजिए और लाइक भी कीजिए हमारी वीडियो आपको कैसे लगा कमेंट करके जरूर बताना है हम और भी न आर्माल सयक्यल को इलेक्टिक सव में कैसे निवर्ट करें इलेक्टिक सायक्प्ष रिपियारिंग के अ एप facing कर मोटौव रिपियारिंग अब हमें lock को लगाएंगे लोग को देख लीजिये lock को कैसे लगाना है लागा कि विल्कुल बिश में रखके इसको गुमा देना है गुमाने का बाद इसमें हम दो दस नमबर की बोल्ट को लगाएंगे लोक और चेंस पोकेट की शाद बिल्कुल एटाच हो जाएगा दोनों बोल्ट को लगाएंगे लगा कि हम एक नमबर 11 पे रखके इसको आच्छी तरह कशेंगे तो इसको कशने के लिए हमें 10 नमबर की गोटी दरकार ले लिया और एक टी हमें लेना है एक गोटी और टी की मदद से एक नमबर 11 में रखके हम आच्छी तरह इसको कशेंगे इसको धिला मत छोड़िये बिल्कुल अच्छी तरह कश देना है एक धिला छोड़ दोगे तो दोस्तों एक खुल जाएगा तो आपका चेन गिर जाएगा और आपको दिक्कोत हो जाते हैं तो इसलिए हम एक दोनों बोल्ड को अच्छी तरह हमने कश दिया एक देख लिए हम थोड़ा आप घुमा के देखाएंगे चेन स्पोकेट फॉंड वाली लगाना हमारी फाइनली कम्पिलिट हो गया चेन को हम चराएंगे तो थोड़ा हमें चेन को धिला करना परेगा क्योंकि पहला वाला चेन स्पोकेट घिश के बिल्कुल खतम हो गिया था इसलिए चेन को हमें टारना परा था अब हम इसको थोड़ा धिला करेंगे क्योंकि नाया चेन स्पोकेट लगा दिया और ये नाया चेन स्पोकेट थोड़ा ज्यादा बरे है क्योंकि ये तो नाया है घिशा नहीं इसलिए चेन ज़्यादा टाइट हो गिया आप हम थोरा चेन चावी का बोल्ट को धिला करेंगे तब भी ये चेन चार जाएगा तो दोस्तो हमारी वीडियो आपको कैसे लग रहे है कामेंट करके जरूर बता ना है और भी नई नई वीडियो हम देते रहेंगे फूल नलेज का साथ तो दोस्तो एए हीरो कमपानी का शोपार स्प्लेंडार मोटो साइकल इसका चेन्स पॉकेट फॉंड वाली घीर जाए तो कैसे चलते है और इसको कैसे बदलता है बदलने का बाद है कैसे चलेगा वो भी हम चाला के आपको देखाएंगे इसलिए हमारी वीडियो की एंड तो जरूर बनिये रहिए वीडियो के स्कीप मत किजिए तो दोस्तो फाइनाली हीरक कमपानी का शुफार स्प्लेंडर मोटर साइकल का फॉंड वाली चेन्स पॉकेट बदलना कम्पिलिट हो गिया अब चेन को भी हम थोड़ा एक्जेस्ट कर लेते हैं एक्जेस्ट करके फिर हम पाईया को टाइड देंगे टाइड देने का बाद एड में इसका चेन्स का बल लाए गए और चेन्स पॉकेट की जो ढकन है उसको भी धेनため रगना है जादा टाइड नहीं होना चाहिए यह जादा लूज भी नहीं पिछे बाला पाइज हमारा पाया की जो एक्सरेल है एक्सरेल फाइनली हमने क satisf दिया कर zwischen का बाद हम छेन में थोरा लिंग देंगे तो दूस्त苍ं जेन में ऑयलिंग क्या उयल देते है यह जो बाइक का बदलने वाला जो ऑयल है बाइक से जो ओयल हम निकालके बाहर कर देते है नुए ओЙल डालने का बक तो दोस्तो ओई पुरानी बाली जो ओल है ओई चेन में आप दे सकते हो और नुए ओएल भी आप दे सकते हो तो दोस्तो हमने बाइक श्टार्ट करके एक नमबर 11 में डाल दिया आप हम ए ओयल दे रहा है तो दोस्तो अच्छी तरह ओयल चेन में लगा देना है और ज्यादा भी मत देना ज्यादा दे दोगे तो आपको मिट्टी पिट्टी लग जाएगा तो दोस्तो अंदर की शाइड में तो ओयल हमने अच्छी तरह दे दिया और हम उपर की शाइड में भी ओयल देंगे यह फर नंबर की गयार में हमने डाल दिया और थोड़ा हम एक्सिलीटर दबा के रखा आप हम उपर की साइड में ओयल देंगे तो दोनों साइड बरबर ओयल हमारा हम दे दिया तो देख लिजिए आप है स्लिप नहीं मार रहा है बिल्कुली अच्छा चल रहा है तो दोस्तो आप जब भी चेंस पोकेट को आप बदलते हो आपको धैन में रखना है यह चेंस पोकेट का दाता और अंदर की जो एंजिन का साथ लगने वाला जो खाज है वो बिल्कुल बराबर रहना चाहिए थोड़ा धिला थोड़ा चोटा बरा हो जाएगा तो आपको दिक्कत हो ज चेंस पोकेट की जो धक्कन है उसको हम लगाएंगे तो पहला थोड़ा कप्रे से शापाई कर लेते हैं शापाई करने का बाद हम इसको लगाएंगे तो इसको लगाने के लिए दो बोल्ट इसमें लगते है आट नंबर वाली आट नंबर वाली जो एक इंची बोल्ट इसम लॉक और पीछे बाली शाइड में एक लख रहता है एक फाइबर की चेन कबर है तो चेन स्पोकेट का भी ढखन जो है दोस्तों वह भी फाइबर की आते है इसको ज्यादा मत कशिए बहुत ही ज्यादा कर्दों के तो फाट जाते है इसलिए इसको अपना हिशाब से इसको कश है तो फाइनली चेन स्पोकेट की ढखन लगाना हमारा कंप्लीट होगी आब हमें चेन कबर को लगाएंगे तो चेन कबर लगाने के लिए हमें चार बोल्ट आते है जो प्लास्टिक बाला है दोस्तों प्लास्टिक का चेन कबर आते है शुपार स्प्लेंडर की पहले बाली कि में ते वह जो टीन बाला लोहे बाला जो चेन कवर था दोस्तों अब जो जितना भी सूपर स्प्लेंडर बाइक आया दोस्तों वो शब की फाइबर की चेन कवर है फाइबर प्लास्टिक ऐसी चेन कवर इसमें देवा है पहला तो हम उपर वाली चेन कबार को हम लगाएंगे फिर उसका बाद नीचे वाली चेन कबार की लगाएंगे तो उपर वाला जो चेन कबार है चेन कबार तो दोस्ता आधा आधा होते हैं दो पाट में आते हैं एक पाट उपर की शाइट से लगते हैं और दूसरा पाट नीचे की शाइट से लगते उपर का शाइड का जो पाठ हमने लगा दिया लगाने का बाद दोनों बोल्ड को हम थोरा-थोरा करके कश के रखेंगे ज्यादा हम कशेंगे नहीं क्यूंकि एदारोदार थोरा करना पड़ते है उपर वाली पाठ तो हमारा लगाना होगी अब नीचे वाली पाठ को हम लगा लगावा है दोस्तों लग को भी हम लगाएंगे उल्टी साइड में दो लग और पीछे एक लग रहते हैं हम देख लीजिए बिल्कुल आराम से लग को लगा दिया अब हम नीचे बाली पाट को भी दोनों बोल्ड हम लगाएंगे तो दोस्तों जो आभी तक हमारी चैनेल पा ृःण bak cada असाथ तो दोस्तों दोनों पार्ट का चेन कवर हमारा लगाना होगिया फाइंखिया आभ हम चारों बोल्ड को अच्छी तरह कर देंगे ये हमारा चेन्स पकेट बदलना फाइंग地方 होगिया अब हमmore आप ठोड़ाः चलाक को दखाएंगे तो दोस्तो यह हिरो कंपड़ी का सुपार स्प्लेंडर है और यह हे इसाइन बूदल को हिरोक्नािक्ट का है कि अब हम इसको थोड़ाः चालाक आपको दखाएंगे पहला तो चला नहीं पा था क्योंकि स्लीप आते थे देख लीजिए हम चला रहा है बिल्कुल अच्छा चल रहा है और भी एक खीच रहा है बहुत ही आच्छा है स्लीप अब नहीं दे रहा है तो दोस्तों फाइनले सुपार स्प्लेंडर का फॉंड वाली चेन्स का पॉकेट लागाना फाइनले कंप तक के लिए जाए हिंद जाए भारत बंदे मातरम